नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia, एक bariatric advance laparoscopic and laser surgeon. हम बहुत फ्रीक्वेंटली इन हर्नियाज को ट्रीट करते हैं दूरबीन के थ्रू और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बॉडी में कॉमनली कौन-कौन से हर्नियाज होते हैं और कैसे आप इन्हें पहचान सकते हैं। सो, hernia क्या है? hernia का मतलब है कि बॉडी में कोई एक ऑर्गन अपनी जगह से स्लिप होकर एक होल के थ्रू दूसरे रीजन में चला गया है, यानी कि इंग्वाइनल रीजन में जो एरिया है उसके वीक होने की वजह से वहाँ पर जो पेट के कंटेंट्स हैं यानी आंत या चर्बी, वो स्लिप होकर उस रीजन से बाहर को जा रही हैं, या अगर नाभि का एरिया है तो पेट के अंदर की आंत या चर्बी वहाँ से एक होल के थ्रू बाहर स्किन के जस्ट नीचे तक आ रही है। तो इस कंडीशन को हम hernia के नाम से जानते हैं। वेल, हर्नियाज बहुत कॉमन है, लेकिन हम इनको डिवाइड करेंगे कुछ मेन मेन पार्ट्स में और देखेंगे कि आप कैसे इन्हें पहचान पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Inguinal hernias के बारे में, जो कि वो hernia है जो आपके groin एरिया में होते हैं। ये मेल्स में ज़्यादा कॉमन है और अगर ये यंगर मेल्स में देखा जाए तो उसमें राइट साइड में ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि जो हमारी टेस्टिस हैं वो बर्थ से पहले पेट के अंदर होती हैं और जैसे जैसे बच्चा अपने नौवें महीने गर्भावस्था में बढ़ता है ये टेस्टिस नीचे आते जाती हैं और जस्ट बिफोर बर्थ ही ये स्क्रोटम तक पहुंचती हैं। राइट टेस्टिस का ये डिसेंट लेट होने की वजह से राइट साइड पर ये हर्निया ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि ये एरिया वीक रह जाता है। सो, कुछ हर्नियाज जो Inguinal hernias हैं ये न्यूबॉर्न बेबीज़ में यानी कि बर्थ के टाइम पे देखे जाते हैं या बर्थ के पहले कुछ महीने या कुछ सालों में देखे जाते हैं, और ज़्यादातर ये ड्यू टू कॉन्जेनिटल डिफेक्ट यानी कि जो टेस्टिस नीचे गया है उसकी वजह से होते हैं। इसके बाद ये हर्नियाज बाद में भी देखे जा सकते हैं यंग एडल्ट्स में। इनमें भी ये डिफेक्ट बचपन से होगा, लेकिन क्योंकि पहले ये नज़र नहीं आया या बाद में उन्होंने कुछ स्ट्रेनियस एक्टिविटी की, जिम वगैरह ज्वाइन किया, उससे ये hernia सामने आया। इसके बाद ये एल्डरली मेल्स में भी हो सकता है, उनकी मसल्स वीक होने की वजह से, ये एरिया कमज़ोर होने की वजह से इसमें Inguinal hernia दिखना शुरू होता है। सो Inguinal hernias में सिम्टम क्या होंगे? पेशेंट को इस रीजन में इनिशियली कुछ पेन या एक छोटी swelling फील होगी। क्योंकि ये हर्नियाज स्ट्रेन करने से बाहर आते हैं तो जब आप सुबह उठें तो हो, हो सकता है कि ये आपको फील ना हो, लेकिन जैसे जैसे पेशेंट एक्टिविटी करता है इसका साइज़ बढ़ता जाता है और जैसे ही वो लेटते हैं या आराम करते हैं तो ये वापस ये swelling पेट के अंदर चली जाती है और उन्हें कोई भी swelling फील नहीं होती। सो ज़्यादातर हर्नियाज के इनिशियल केसेस में उन्हें ये swelling फील होगी जब वो कोई एक्टिविटी करेंगे या खांसी करेंगे या किसी भी चीज़ के लिए ज़ोर लगाएंगे, लेकिन जब भी वो रेस्ट करेंगे तब ये swelling डिसअपेयर हो जाएगी। लेकिन जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है हो सकता है कि hernia परमानेंटली अपने उस होल में जाकर फंस जाए और फिर वो वापस ना जाए। इनिशियली जो होल में फंसा हुआ hernia है वो पेन नहीं करता, वो आपको एक परसिस्टेंट swelling की तरह फील होगा। लेकिन अगर ये होल ज़्यादा टाइट हो गया और इसको ये ब्लड सप्लाई को काटने लगा तो उस केसेस में पेशेंट को सिवियर पेन भी फील हो सकता है और अगर ये फट गया तो पेट में इसका सारा जहर भी फैल सकता है। सो ध्यान रखना है और ये मन में नहीं लाना है कि hernia इनिशियल है, ये कुछ देर के लिए आता है और फिर डिसअपेयर हो जाता है। और बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि इसके इलाज की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आराम करने से ये hernia ठीक हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। वो swelling जो आपको उठने या एक्टिविटी करने पे फील होती है और फिर वापस वो रेस्ट करने से डिसअपेयर हो जाती है, वो लगभग कंफर्मेटरी है कि ये hernia ही है और इसका इलाज एज सून एज पॉसिबल करवा लेना चाहिए, क्योंकि जब तक इसका ये होल छोटा रहेगा और hernia का डिफेक्ट कम रहेगा, इसका इलाज ईजिली किया जा सकता है। और जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा इसका ऑपरेशन भी पहले से बड़ा होगा और इसके दोबारा होने का रिस्क भी पहले से बढ़ता जाएगा। ये जो groin hernias है, इसकी जो swelling है ये groin एरिया से स्टार्ट होकर स्क्रोटम के अंदर तक जा सकती है, क्योंकि ये जो रीजन है ये स्क्रोटम तक एक्सटेंड करता है। इसके अलावा इस एरिया में Inguinal hernia के अलावा दूसरे जो hernias हैं उसमें एक Femoral hernia है। Femoral hernia inguinal hernia से बहुत लेस कॉमन है, लेकिन फेमोरल केनाल जो एक छोटा सा ओपनिंग है ये बहुत ही छोटा और हार्ड होने की वजह से इसमें कॉम्प्लिकेशन होने के रिस्क और भी ज़्यादा रहते हैं। सो अगर आपको लगता है कि swelling छोटी है लेकिन पेन बहुत ज़्यादा है और ग्रॉइंस के कुछ निचले हिस्से में है, तब भी आपको इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाना चाहिए, इससे पहले कि इसमें कोई मेजर कॉम्प्लिकेशन हो जाए। इसके बाद हम बात करेंगे Ventral hernias के बारे में। Ventral hernias का मतलब है वो hernias जो आपके पेट के अगले हिस्से में हो रहे हैं। यूजुअली ये नाभि के आसपास रहते हैं, ये जस्ट एट दी नेवल हो सकते हैं, जिसे हम अम्बिलिकल hernia के नाम से जानते हैं, यानी कि वो hernia जो अम्बिलिकल कॉर्ड या अम्बिलिकल के जस्ट अंदर से आ रहे हैं। ये एरिया बचपन में यहाँ पर अम्बिलिकल कॉर्ड की अटैचमेंट होने की वजह से इसमें से जो ब्लड वेसल्स पास करती हैं उसकी वजह से वीक होता है और इसीलिए इस एरिया में hernia बनने का रिस्क रहता है। इसके अलावा अम्बिलिकस के ऊपर या नीचे या उसके साइड पर भी hernia हो सकता है और कलेक्टिवली हम इसे Ventral hernias के नाम से जानते हैं। इसमें भी सिमिलरली पेशेंट को कुछ पेन फील होगा या वहाँ पर एक बल्ज फील होगा जो Inguinal hernia की तरह ही हो सकता है कि रेस्ट करने पे डिसअपेयर हो जाए और जब आप कोई एक्टिविटी करें उस समय आपको फील हो। अगेन इनिशियली ये अंदर बाहर जा सकता है, लेकिन जैसे जैसे प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी इसका साइज़ बढ़ता जाएगा और हो सकता है कुछ टाइम के बाद ये अंदर रिड्यूस होना बंद हो जाए और परमानेंट ही swelling आपको बाहर फील हो। सो, अगर पहले कोई सर्जरी हुआ है तो उस सर्जरी के कट के अंदर से अगर कोई बल्ज फील हो रहा है, सिमिलरली जैसे बाकी hernias में फील होता है, तो उसे हम इंसीजनल hernia के नाम से जानते हैं और उसे भी सर्जरी से ठीक किया जा सकता है। Hernias क्यों बन जाते हैं? सो, जैसे आपने पहले जाना कि Inguinal hernias जो हैं वो हमारे बर्थ की वजह से या हमारे जो डेवलपमेंट है उसमें कुछ कमी होने की वजह से हो सकता है।
इसी तरह जो अम्बिलिकल hernia है वो भी नेवल जो बर्थ टाइम पर वीक रह गया उसकी वजह से हो सकता है। लेकिन इसके अलावा बहुत सारे और फैक्टर्स हैं जो hernia होने में हमारे रिस्क बढ़ाते हैं, जैसे कि किसी भी कारण पेट का प्रेशर ज़्यादा होना, यानी आपको क्रॉनिक खांसी होना, बार बार खांसी होने से पेट का प्रेशर बढ़ता है, तो उससे भी अगर कोई छोटा डिफेक्ट है कहीं तो वो मैनिफेस्ट हो सकता है, या कोई आपका ऑपरेशन हुआ है तो वो टांके खुल सकते हैं, उसमें से hernia हो सकता है। खांसी के अलावा पेट में प्रेशर बढ़ने के कई और कारण हैं, जैसे क्रॉनिकली कॉन्स्टिपेशन होना, मेल्स में स्पेशली एल्डरली मेल्स में गदूदों की प्रॉब्लम होने से उन्हें यूरिन पास करने में दिक्कत आती है, प्रेशर लगाना पड़ता है, तो उससे भी hernia ज़्यादा जल्दी मैनिफेस्ट हो सकते हैं या ये नई हर्नियाज बन सकते हैं। इसके अलावा हैवी एक्टिविटी, वो लोग जो जिम कर रहे हैं उसमें भी पेट का प्रेशर बढ़ने से हर्नियाज हो सकते हैं, या फिर आपकी मसल कंटेंट अच्छा ना हो, आप किसी कारण आपकी बॉडी बहुत वीक है, उससे भी हर्नियाज हो सकते हैं। स्पेशली एल्डरली पेशेंट्स जिनमें बॉडी वीक हो जाती है, मसल्स वीक हो जाते हैं, उनमें ये हर्नियाज देखे जाते हैं। अगर इंसिजनल hernia है, यानी कि आपका कोई ऑपरेशन हुआ है, तो उसमें अगर ऑपरेशन के बाद उस कट में इन्फेक्शन हो गया है तो उससे भी hernia होने का चांस बढ़ जाता है। या ऑपरेशन के बाद आपने उसकी हीलिंग होने से पहले किसी कारण उस जगह पर ज़्यादा प्रेशर पड़ा, ऑपरेशन के बाद आपको बहुत खांसी रही या कॉन्स्टिपेशन या यूरिन में ज़ोर लगा जिससे कि उन टाँकों पर खींच पड़ती रही, तो उससे भी हर्नियाज होने का इंसिडेंस बढ़ जाता है। इसके अलावा कुछ और कारण हैं, जैसे कि लिवर ख़राब होने से पेट में पानी का भरना, उससे प्रेशर बढ़ जाता है, तो उससे भी Inguinal hernia या अम्बिलिकल hernia होने का रिस्क बढ़ जाता है। प्रेगनेंसी में भी पेशेंट के पेट का प्रेशर बढ़ने से बहुत सारी फीमेल्स में अम्बिलिकल hernia देखने में मिलता है। ज़रूरी नहीं है कि हर एक पेशेंट में एक पॉसिबल कारण हमें मिल जाएगा, बहुत सारे पेशेंट्स में hernia के पीछे कोई भी पॉसिबल कारण नहीं भी मिलता, लेकिन ज़रूरी है कि आप इस हर्नियाज को पहचानें, इनकी कॉम्प्लिकेशन होने से पहले पहले आप डॉक्टर से मिलें और एज़ अर्ली एज पॉसिबल इसकी सर्जरी करवाएं। इस वहम में बिल्कुल मत पड़िए कि hernia किसी दवाई से ठीक हो जाएगा। ये एक बॉडी में डिफेक्ट है, एक तरीके का होल है, और कोई भी मेडिसिन किसी भी होल को अंदर जाकर उस होल को भर नहीं सकती और इसका इवेंचुअली ऑपरेशन ही एकमात्र इलाज है। Hernia को कैसे पहचानना है? जैसे कि हमने पहले बताया कि ज़्यादातर हर्नियाज में आपको पेन या swelling फील होगी जो कि आपके एक्टिविटी से बढ़ती है और रेस्ट करने से कम हो जाती है। सो अगर ऐसा हो रहा है तो बहुत हाई पॉसिबिलिटी है कि आपको hernia है और आप इमीडिएटली डॉक्टर से एग्जामिन करवाइए। अगर इसमें डाउट रहता है तो डॉक्टर देखने के बाद आपको अल्ट्रासाउंड रिकमेंड कर सकते हैं या सीटी स्कैन रिकमेंड कर सकते हैं, जिसमें कि ये पिक्चर यूजुअली क्लियर हो जाती है।
बहुत रेयर केसेस में hernia के डाउट्स इन्वेस्टिगेशन में क्लियर नहीं होते, तो जब हम दूरबीन पेशेंट के पेट के अंदर डालते हैं तब हम इमीडिएटली hernia को देख सकते हैं, क्योंकि Inguinal hernia या अम्बिलिकल hernia या इंसिजनल hernia या Ventral hernias ये सभी एक तरह के होल हैं और जैसे ही हम दूरबीन पेट के अंदर डालेंगे हमें ये होल सामने नज़र आ जाएगा और ये क्लियर हो जाएगा कि वाकई जो आपको सिम्टम थे वो hernia के वजह से थे या नहीं, और उसी दूरबीन या कैमरे की मदद से हम उसी टाइम इस होल को ठीक कर सकते हैं, साथ ही ऑपरेशन करके hernia को ठीक कर सकते हैं। hernia के इलाज में जैसे हमने आपको बताया कि ऑपरेशन ही इसका एकमात्र इलाज है। पहले ये ओपन सर्जरी की जाती थी, यानी कि जहाँ पर hernia है उसके ऊपर कट लगाकर ये hernia के अंदर जो भी चीज़ भरी हुई है यानी कि आंत या फैट, उसे वापस पेट के अंदर डालकर जो डिफेक्ट है उसे हम स्टिचेस से बंद कर देते थे और उसके ऊपर जाली डाल देते थे। लेकिन आजकल ये टेक्निक लेप्रोस्कोपिक में कन्वर्ट हो गई है। कट लगाने के बजाय हम hernia के साइड के ऊपर कोई भी छेड़छाड़ नहीं करते, उससे बहुत दूर बहुत छोटे-छोटे होल्स के थ्रू एक कैमरा अंदर डालते हैं और बहुत छोटे दो बारीक इंस्ट्रूमेंट अंदर डालते हैं, जिससे कि हम पेट के अंदर से ही जो भी कंटेंट hernia के होल के अंदर जा रहे हैं उन्हें वापस पेट के अंदर ले आते हैं। अंदर से ही स्टिचेस से इसे बंद कर देते हैं और इसके ऊपर एक जाली यानी कि एक मैश लगा देते हैं। ये मैशेस भी अब बहुत सारी वैरायटीज़ में अवेलेबल हैं, डिफरेंट डिफरेंट hernias में different different kinds of meshes available हैं और बहुत इजीली ये सर्जरीज की जा सकती हैं और इसकी रिकवरी भी बहुत फास्ट रहती है। सो आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको अपने hernias के बारे में आइडिया लगा होगा, आप इसे बेटर मैनेज कर पाएंगे और बहुत जल्दी एक डॉक्टर से मिलके इसका अच्छा इलाज करवा पाएंगे। Thank you.